आज हम आपको दुनिया के सबसे ठंडे सहर के बारें बताने वाले हैं वैसे तो ठंड को जाता लोग पसंद करते हैं लेकिन यहां की सर्दी खून जमा देने वाली होती है लेकिन फिर वी यहां स्कूल चलते रहते हैं ठंड से सरी को गला देने वाले सहर का नाम ओयमी कौन है जो की रूस में इस्तित है यहां का तापमान माइनस 72 डिगरी सेल्सियस तक नोट किया गया है लेकिन सर्दियों के मौसम में यहां सामान तापमान माइनस 50 डिगरी सेल्सियस तक रहता है अगर आप यहां गर्म पानी क हवा में उच्छाल दें तो तुरंद बर्फ में बदल जाता है इसे दुनिया का सबसे ठंडा सहर कहा जाता है इसे भी ठंडी जगा एक और है लेकिन वो कोई सहर नहीं है और ना ही वहां कोई रहता है या ठंड इसकदर पड़ती है कि यदि गाली का इंजन बंद हो जाए तो गाली को दुबारा चालू करना नामुम्कन हो जाता है लेकिन फिर वी ये सहर कई लोगों के लिए वेश टूरिस प्लेस है यहां आना इतना असान नहीं है और इस सहर में घूमने के लिए टूरिस्टों को खाश ट्रेनिंग दी जाती है सर्दियों के मौसम में यहां पाइ जाना पड़ता है इस सहर के कई चोराओ उपर थर्मामीटर भी लगाए गए हैं वहीं सहर के एक चोराओ पर में थर्मामीटर लगा हुआ है यहां आप देख सकते हैं कि सबसे कम और सबसे ज़्यादा तापमान कब गया था क्योंकि यह सहर आर्केटिक सर्कल के बहुत है और यहां सर्दियों के मौसम में 21 घंटे अंदेरा रहता है अगर आप घूमने आना चाहते हैं तो आपको सर्दियों में यहां पहुंचने के लिए नजदी की रूसी सहर या पुत्सक से दो दिन का कार में सफर करना पड़ेगा क्योंकि यहां इतनी बर्फ जमा हो जाती है कि कोई भी plane land नहीं कर पाता और साकाहारी टूरिस्टों के लिए इस सहर में खाने की बहुत दिक्कत हो सकती है क्योंकि यहां सर्दियों में खेती विल्कुल नहीं होती और गर्मियों में बहुत ही कम होती है इसलिए यहां के लोगों को खर्गोश, रेंडियर, मचलियों और अंडों के भरोसे रहना पड़ता है और कई वार मरे हुए जानवर को पकाने के लिए उन्हें भी पहले पिखलाना पड़ता है